जब ये न्यूज़ मिली आपको, गुड न्यूज़ हम कह सकते हैं, बहुत बड़ी गुड न्यूज़ थी, तो फैमिली रिएक्शन क्या था?
फैमिली रिएक्शन कहूँ तो फैमिली में तो किसी को पता ही नहीं है, उनको नॉलेज ही नहीं है कि घर में किसी के पास फ़ोन नहीं है। लोग मुझे कहते हैं मैम अपने चैनल का नाम चेंज कर दो।
नो नो, मुझे बहुत पर्सनली मुझे बहुत पसंद है आपके चैनल का।
बट मैं चाहती हूँ कि वो लोग भी करें जो करने से हिचकिचाते हैं। वो सफ़र था, वो पहला फेयर जो था वो ख़त्म किया और आज यहाँ पहुँच गए नहीं है और फाइनली आज दिल्ली से भी बन गई हैं। तो अगर आप चाहते हैं आपका भविष्य उज्जवल हो, आपके बच्चों का भविष्य उज्जवल हो, तो उसके लिए आपको english ही सीखनी चाहिए।
Hello everyone, welcome back to my channel. So today I am having a very good personality, someone special, so जिनसे आप भी मिलने के बाद बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाएंगे। और ये मेरा आज सौभाग्य है कि मेरी उनसे आज मुलाकात हो पाई है और मुझे उनसे मिलने का मौका मिला और मेरी फ़र्स्ट टाइम उनसे मुलाकात हुई और इवन वो मेरे घर पे हैं अभी, तो मैंने सोचा चलो उनसे थोड़े से क्वेश्चन आंसर्स करते हैं। और आज उनके लिए बहुत बड़ा दिन था, बहुत स्पेशल दिन था उनकी लाइफ का, एक अचीवमेंट था हम बोल सकते हैं, एक उनको एक रिवॉर्ड मिला है ऐसा भी बोल सकते हैं, क्योंकि जब हम कुछ मेहनत करते हैं और हमें उसके बदले में कुछ मिलता है तो वो एक अवार्ड और रिवॉर्ड की तरह ही होता है। तो आज उनके लिए ये आज का दिन बहुत ज़्यादा स्पेशल है। तो चलिए मैं मिलवाती हूँ कि कौन ऐसी खास शख्सियत है मेरे साथ जो कि मेरे घर पे हैं अभी। सो चलिए।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आज दीदी जी के घर आके और इनकी फैमिली से मिलके बहुत अच्छा लगा। बहुत ही हम्बल पर्सन है सारे लोग, बहुत ही ज़्यादा।
thank you इतनी तारीफ़ के लिए। ये तीन बार मेरी तारीफ़ कर चुकी हैं, सो ये बार बार तारीफ़ कर रही हैं, तो सोचो जो इंसान इतनी तारीफ़ दूसरों की करता है तो वो कितना अच्छा इंसान होगा, है ना। सो सच में बहुत डाउन टू अर्थ है, कभी भी किसी के नेवर जज a book by it cover. So वही बात इनके ऊपर बिल्कुल लागू होती है। कभी भी किसी इंसान को उनके लुक को देखकर जज मत करो कि कोई कैसा दिख रहा है या कोई कैसे कपड़े पहन रहा है या कुछ कुछ भी, उनकी जो उनका जो लुक है उसको कभी जज मत करो, क्योंकि उसके अंदर की नॉलेज, उसकी नॉलेज को देखो कि उसके अंदर क्या क्वालिटी है। सो, तो इनके अंदर भी बहुत सारी क्वालिटीज़ हैं, बहुत अच्छी अच्छी नॉलेज है, बहुत अच्छी बातें करती हैं।
सभी के अंदर होती हैं हिडन क्वालिटीज़।
यस, तो सबके अंदर होती हैं, तो कभी भी किसी को डिमोटिवेट मत करो उनके लुक को देखकर। हमेशा कुछ ना कुछ उन्हें प्लस पॉइंट देने की कोशिश करो, मोटिवेट करने की कोशिश करो, ताकि इंसान आ, अपना जो पहला स्टेप है वो उठा सके। तो चलिए इनसे पूछते हैं कि इनका आज का जो एक्सपीरियंस था, ये कहाँ गई थी और कैसा एक्सपीरियंस रहा इनका, कितनी खुश हैं ये वहाँ जाकर। तो चलिए पूछते हैं। तो बताइए आप कहाँ गए थे और किन्होंने आपको इनवाइट किया था और किस लिए इनवाइट किया था और आप क्या करती हैं। वैसे तो ये बताने की ज़रूरत नहीं है क्या करती हैं, बट फिर भी इन्हीं से पूछते हैं कि ये किस लिए जानी जाती हैं, किस लिए पॉपुलर हैं। तो चलिए पूछते हैं।
जैसा कि आप सभी को पता है कि मेरे चैनल का नाम क्या है, english with dehati madam. और आप सभी को मैंने अपने चैनल के थ्रू बताया था कि मुझे जोश टॉक से इनविटेशन मिला है, बट मेरे अंदर वो कन्फ्यूज़न थी, वो डर था कि हाँ मैं जाऊँ कि ना जाऊँ। बट आप सभी लोगों के सजेशन, मोटिवेशन और आप सभी की सपोर्ट और प्यार की वजह से मेरे अंदर वो डर ख़त्म हो गया मेरे अंदर का, और मैं वो अपना कदम उठा पाई। और जोश टॉक जैसे इस प्लेटफॉर्म पे आने का मुझे मौका मिला और वहाँ पे आके मैंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया और ऐसे लोगों से मुलाकात की जिनसे, जिनके बारे में हम कभी सोच भी नहीं सकते। जोश टॉक एक कोई छोटी चीज़ नहीं है, यहाँ पे बड़े-बड़े लोग तरसते हैं यहाँ पहुँचने के लिए। और शायद अपनी मेहनत, उसको तो हम कभी हटा ही नहीं सकते, बिना मेहनत के तो कुछ होता ही नहीं है।
यस,
अपनी मेहनत और साथ-साथ में आपका प्यार और सपोर्ट, ये सभी मुझे यहाँ तक लेके आया।
वहाँ तक मैं कहना चाहूँगी कि यहाँ तक जो आज ये पहुँची हैं सिर्फ अपने हार्डवर्क की वजह से, अपने फियर को फेस करने के बाद ये वहाँ तक पहुँची हैं। तो ये आसान जर्नी नहीं थी वहाँ तक पहुँचना। ये देखने में बहुत आसान लग रहा है कि चैनल क्रिएट किया, इतने सारे सब्सक्राइबर गेन किए और बस वहाँ पहुँच गए, पर इसके पीछे की भी बहुत बहुत बड़ी बड़ी कहानियाँ होती हैं जो हमेशा बताई भी नहीं जाती हैं। कुछ कहानियाँ हिडन कहानियाँ होती हैं जिन्हें सिर्फ हम फील करते हैं और उनसे मोटिवेशन ही मिलता है। और लाइफ में आपको कुछ ऐसे लोग भी मिले हैं जिन्होंने आपको पीछे खींचने की कोशिश की हो, डिमोटिवेट किया हो?
बहुत बहुत। सबसे पहले तो मैं खुद, ये तो सबके अंदर होता है, हम खुद को ही, हम खुद को ही आगे बढ़ने नहीं देते, ये सोचकर कि अगर गलत हो गया तो क्या होगा, अगर सही ना हुआ तो क्या होगा।
यस, अपने दुश्मन हम खुद ही होते हैं।
मैंने बहुत रोका अपने आप को, बट मैंने अपने आप को रोका, पर रोकने से ज़्यादा मैंने अपने आप की मानी भी नहीं। मैंने अपने दिल की मानी कि मुझे क्या करना है और बस उसी राह पर निकल पड़े। और उसी राह पर चलने के कारण शायद हम मंजिल की तरफ बढ़ रहे हैं, धीरे-धीरे हम बढ़ रहे हैं और एक दिन उस मुकाम तक पहुंचना है जहां मुझे कोई dehati madam के नाम से ना जानकर एक मैडम के नाम से सिर्फ जाने, हमारे, मेरे अपने नाम से जाने।
For sure, yes, आपके अपने नाम से जाने। यस,
क्योंकि इंसान के लिए उसका जो आइडेंटिटी है ना, आइडेंटिटी बहुत ही ज़रूरी होती है, उसकी खुद की पहचान, वो क्या है, वो सेल्फ डिपेंडेंट है कि नहीं। और ख़ास करके औरतें, हमारे समाज में औरतों को वो मान सम्मान मिलना बहुत मुश्किल होता है। और जब जोश टॉक जैसे प्लेटफॉर्म से एक गांव, छोटे से गांव से एक लड़की को इनविटेशन आता है कि आपको यहाँ आना है और अपनी जर्नी शेयर करनी है, तो ये बहुत बड़ी बात हो जाती है।
यही बहुत बड़ी बात है।
तो बस यही है, बहुत अच्छा लगा।
अच्छा, मैं ये जानना चाहूँगी कि जब ये न्यूज़ मिली आपको, गुड न्यूज़ हम कह सकते हैं, बहुत बड़ी गुड न्यूज़ थी, तो फैमिली रिएक्शन क्या था?
फैमिली रिएक्शन कहूँ तो फैमिली में तो किसी को पता ही नहीं है, उनको नॉलेज ही नहीं है कि घर में किसी के पास फ़ोन नहीं है, मेरे पास है ये ओनली फ़ोन और इसी के ज़रिए मैं वीडियो बनाती हूँ। घर में किसी मेंबर के पास फ़ोन नहीं है और गांव में जिनके पास है भी तो वो एजुकेशनल वीडियो देखते ही नहीं, क्योंकि गांव में एजुकेशनल की कोई वैल्यू ही नहीं है।
वो
सब अपने मस्त रहते हैं और जिनके पास है भी फ़ोन तो बस मूवी देखी और गाने सुने बस।
मतलब उनके पास फ़ोन है, फैसिलिटीज़ हैं, बट उनको वो मिसयूज़ कर रहे हैं।
बट वो उसका मिसयूज़ करते हैं, यूज़ नहीं करते।
यस, मिसयूज़ कर रहे हैं। सो, आप अगर अ, कुछ अपनी लाइफ में करना चाहते हैं, सबसे पहले तो अपने फियर को ख़त्म कीजिए, अपना फर्स्ट स्टेप उठाइए और अपनी जर्नी की तरफ बढ़िए। क्योंकि ये जो फर्स्ट स्टेप होता है ना, ये बहुत मुश्किल होता है। हम बहुत ज़्यादा डरते हैं दूसरों के बारे में सोचकर कि कोई क्या कहेगा। तो अगर इन्होंने ये सोचा होता, अगर इन्होंने भी ये सोचा होता और सोचा भी होगा, बट इन्होंने वो फर्स्ट स्टेप उठाया और अपनी जर्नी की ओर बढ़ने की शुरुआत की, तो आज ये यहाँ से यहाँ तक पहुँच चुकी हैं। अभी इतना आगे जाना है कि इनका जो नाम है वो सिग्नेचर में कन्वर्ट हो जाए। सो
मैं आपको एक जर्नी बताना चाहती हूँ अपनी छोटी सी एक स्टोरी है। मैं एक दिन छत पे अपनी वीडियो की प्रैक्टिस कर रही थी, मैं बस टहल रही थी और अपनी प्रैक्टिस कर रही थी। तो नीचे हमारे एक पड़ोस में रहते हैं किराएदार, वो बगल में थे, उनके फादर आए हुए थे। वो गए अपनी बहू से कहते कि यार ये औरत छत पे पागल किसको गाली दे रही है english में। <laughs> तो उन्होंने कहा कि नहीं पिताजी, वो गाली नहीं दे रही हैं, वो english सिखाती हैं, वो english की प्रैक्टिस कर रही हैं वीडियो बनाने की, वो गाली नहीं दे रही हैं। उनको लगा मैं किसी को गाली दे रही हूँ english बोल बोल के। ये होती है नॉलेज ना होने की कारण क्या होता है। अगर आपके पास नॉलेज नहीं है ना तो अच्छी चीज़ भी आपको बुरी लगती है।
यस, सो आज आपको कैसा फील हो रहा है कि मैंने अपनी मेहनत से यहाँ तक आने का सफ़र, आपके हस्बैंड कुछ बोल रहे थे इस बारे में, उनको कैसा फील हो रहा था?
उनको बहुत अच्छा लगा। मीन्स कि पहली बात तो हम लोगों के लिए ऐसी चीज़ें बहुत आसान नहीं होती हैं।
अच्छा।
और जब हमारी जान पहचान थोड़ी बनती है, हर किसी के लिए बहुत खुशी की बात होती। लोग कहते हैं कि हर एक सफल आदमी के पीछे एक औरत का हाथ होता है और वैसे ही एक हर एक सफल औरत के पीछे एक आदमी का हाथ होता है। वो या तो आपका पति हो सकता है, आपके पिता हो सकते हैं, आपका भाई हो सकता है, आपका बॉयफ्रेंड हो सकता है, कोई भी हो सकता है, पर बिना उनके सपोर्ट के आप कुछ नहीं कर सकते।
यस, या तो यस, या पिता।
तो मेरी लाइफ में तो मेरे हस्बैंड ने बहुत मेरा सपोर्ट किया, घर वालों ने नहीं किया, बट उन्होंने किया। उन्होंने अपना काम छोड़कर मुझे यहाँ लेके आए। उनको कोई नहीं जानता, बट वो चाहते हैं कि मुझे कोई, मुझे तो ये दुनिया जाने, क्योंकि मेरे नाम से उनका नाम होगा और उनके नाम से मेरा नाम होगा।
हम हस्बैंड वाइफ ऐसे होते हैं।
यस, हमें एक दूसरे का पिलर बनना चाहिए।
ये ताली जो है, यस, हम अगर एक पिलर हटा दिया जाए ना तो बिल्डिंग नहीं खड़ी हो सकती है। तो इसी तरह अगर अगर हस्बैंड वाइफ का साथ है, वो आपको सपोर्ट करता है, चाहे वो कोई भी हो, किसी भी कैटेगरी से हो, तो आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता है, कोई भी नहीं रोक सकता है।
सो, आपने ये क्यों सोचा कि मुझे english चैनल स्टार्ट करना चाहिए? तो uh, बहुत लोग इंटरेस्टिंग है ये जानने के लिए कि dehati madam ने देहाती नाम क्यों रखा, कुछ और यूनिक नाम, ट्रेंडिंग नाम सोच सकती थी, और ये कैसे सोचा कि मैं english पढ़ाऊँ या फिर अ, पढ़ाने के साथ साथ सीखूँ भी, तो इसके पीछे क्या मोटिव था, क्या मोटिवेशन थी?
मीन्स पहली बात तो बात रही चैनल का नाम ढूँढने की, तो पहले देहाती लोग इतने वो क्रिएटिव नहीं होते कि वो अच्छा सा नाम दो चार दिन निकाल कर पहले चैनल का नाम ढूंढे। फिर हम थे देहाती, हम हैं देहाती, हम रहेंगे देहाती। तो मैंने चैनल का नाम इसलिए देहाती रखा क्योंकि मेरी ये आइडेंटिटी ही है देहाती। मैं गांव से ही हूँ, तो इसीलिए मेरा गांव का नाम, मेरा देहात का नाम मैं अपने साथ हमेशा रखना चाहूँगी। लोग मुझे कहते हैं मैम अपने चैनल का नाम चेंज कर दो, बट
नो नो, मुझे बहुत पर्सनली मुझे बहुत पसंद है आपके चैनल का नाम, तो हाँ,
बट मैं नहीं कर सकती क्योंकि ये मेरी आइडेंटिटी है, मैं इसको नहीं मैं इसको नहीं चेंज कर सकती और इसी से मुझे पहचान मिली है।
यस डेफिनेटली पहचान मिली है।
तो
और और मैं मैं कह सकती हूँ कि ये बहुत यूनिक नेम है, ऐसा आपने कभी किसी भी यूट्यूब चैनल पर नहीं देखा होगा कि उन्होंने, लोग अपने आप को शो ऑफ करते हैं, शो ऑफ करने के लिए कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा करने की कोशिश कोशिश करते हैं जो दिख जाता है कि एडिशनल है ये, बट इन्होंने जो रियलिटी थी वही उन्होंने दिखाया और वही उन्होंने चैनल के नाम में दिखाया।
यस,
तो ये एक बहुत अच्छी बात है कि जो इंसान है ना वही दिखाओ, कोशिश मत करो कि किसी और की तरह कॉपी करने की या किसी और की तरह बनने की, जो आप हो उसी को इन्हेंस करो, अपनी क्वालिटी को, अपनी जो छोटी छोटी सी क्वालिटी है ना उनको इन्हेंस करो, तभी आपकी एक अच्छी पहचान बनेगी, जैसे कि आप यशोदा जी को देख रहे हैं। सो, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आगे फ्यूचर प्लान क्या है?
फ्यूचर प्लानिंग यही है, सीखना है और सिखाना है और लोगों को आगे बढ़ाना है। पर मैंने बचपन से मेरी एक सोच है कि मुझे गरीबों के लिए कुछ करना है, मुझे ऐसे लोगों के लिए कुछ करना है जो फाइनेंशियली उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, वो फाइनेंशियल प्रॉब्लम होने की वजह से अपनी स्टडी नहीं कर पाते। हमारे गांव में बहुत ऐसे लोग हैं जो मात्र तीन सौ, साढ़े तीन सौ रुपये की दिहाड़ी करते हैं और उनके पास उन साढ़े तीन सौ रुपये से वो अपनी फैमिली का पूरा खर्चा उठाते हैं, जो कि बहुत मुश्किल होता है।
और इसी वजह से शायद है कि मेरे गांव के बहुत से बच्चे पढ़ाई लिखाई नहीं कर पा रहे हैं। तो मेरा सबसे पहला मकसद तो यही है कि शायद कि मुझे इस मुकाम पर देखकर उनके अंदर थोड़ा मोटिवेशन आए और वो एजुकेशन की वैल्यू को समझें और अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करें और कुछ सीखने का जज्बा रखें और लाइफ में आगे बढ़ें। मैंने देखा है कि बिहार से बहुत से लोग आगे बढ़ते हैं, बहुत से जगह से लोग आगे बढ़ रहे हैं, पर एक ये कौशाम्बी डिस्ट्रिक्ट ऐसा डिस्ट्रिक्ट है ना, वहाँ से कोई आगे ही नहीं बढ़ रहा है। तो मैं चाहती हूँ कि मेरे डिस्ट्रिक्ट से भी लोग बढ़ें, आईएएस बने, यूपीएससी क्लियर करें और नाम रोशन करें खुद का और माँ बाप का भी।
आपने ऑलरेडी नाम रोशन कर दिया है।
यस, मैंने कर दिया है, बट मैं चाहती हूँ कि वो लोग भी करें जो करने से हिचकिचाते हैं, ओनली मोटिवेशन की वजह से, क्योंकि उनके अंदर मोटिवेशन नहीं है, कोई उनको मोटिवेट नहीं कर पाता, कोई उनको राह नहीं दिखा पाता है। तो मेरा बस यही कहना है कि मैं सभी लोगों को मैं राह दिखाना चाहती हूँ, क्योंकि बिना मोटिवेशन के हम कुछ नहीं कर सकते। पर दूसरों के मोटिवेशन से ज़्यादा ज़रूरी है खुद आपका खुद का मोटिवेशन।
यस।
दूसरों का मोटिवेशन कितनी देर काम आएगा?
देखो, मैं एक बात बोलना चाहूँगी, मोटिवेशन मोटिवेशन हम बहुत सारा लेने की कोशिश करते हैं। हमने यहाँ से वीडियो देख लिया, यहाँ से देख लिया, बहुत सारा मोटिवेशन ले लिया, लेकिन फिर हम सोचते हैं हमें ये करना है, बट दो दिन बाद, एक हफ्ते बाद फिर हम वैसे ही हो जाते हैं जैसे थे। तो मोटिवेशनल की उतनी ज़रूरत नहीं है जितनी आपको सोचने की ज़रूरत है कि मुझे ये करना ही है। एक एम बना लो कि मुझे ये करना ही है। और जब तक मैं अ, कंचन केसरी मैम की एक बात थी, उन्होंने अभी कही थी कि अ, उनको मूवीज़ देखने का बहुत शौक था, बहुत ज़्यादा वो क्रेज़ी हैं मूवीज़ देखने के लिए, बट उन्होंने सोचा मुझे कुछ करना है और मैं जब तक मूवीज़ नहीं देखूंगी जब तक मैं कुछ कर ना लूँ। तो उन्होंने अपनी मूवीज़ देखने का जो शौक़ था उसको अ, छोड़ दिया और उन्होंने अपना यूट्यूब चैनल क्रिएट किया। और आपको पता होगा उनकी फ़र्स्ट वीडियो जाकर देखना, उनके पास कोई फैसिलिटी नहीं थी और अ, उन्होंने फ़र्स्ट चैनल शुरू किया। फिर उसके बाद मेहनत की उन्होंने और उनको आज उन्होंने इतनी मेहनत की, इतनी कामयाबी हासिल कर ली है कि उनके पास सच में मूवी देखने का टाइम नहीं है, वो चाहकर भी नहीं देख पाती हैं। सो, मैं एक बात पूछना चाहूँगी कि लोग सोचते हैं मुझे यूट्यूब चैनल क्रिएट करना है, बट मेरे पास अच्छा कैमरा नहीं है, अच्छा माइक नहीं है, अच्छा स्टैंड नहीं है, ट्राईपोड नहीं है, रिंग लाइट नहीं, ऑल फैसिलिटीज़। सो मेरे पास फैसिलिटीज़ नहीं है, तो इसलिए जब मेरे पास सब कुछ हो जाएगा मैं तब अपना चैनल क्रिएट करूँगा या मैं तब कुछ करूँगा।
Yes yes yes.
तो उसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे कि फैसिलिटीज़ ज़रूरी है या फिर अपना जो हार्ड वर्क है वो ज़रूरी है?
हार्डवर्क ज़रूरी है, फैसिलिटीज़ मायने नहीं रखती हैं।
यस।
बहुत से लोग हैं जिनके पास सब कुछ है, वो काम कर रहे हैं, बट वो डेडिकेशन के बिना काम कर रहे हैं। उनके अंदर वो पैशन नहीं है, वो जज्बा नहीं है, वो एक टाइम पास की तरह कर रहे हैं। जिस दिन से आप इसको अपना पैशन बना लोगे ना इस यूट्यूब को, उस दिन से आपको इसमें सफलता हासिल होने लग जाएगी, अदरवाइज़ आप नहीं कर सकते। अगर मैं सोचती कि मेरे पास ये फ़ोन था और कुछ नहीं था, किसी का सपोर्ट भी नहीं था, बट मैंने इसी फ़ोन से कुछ भी पता ना होते हुए सब कुछ सीखा कि चैनल कैसे बनाना है, यूट्यूब वीडियो कैसे एडिट करनी है, थंबनेल कैसे बनाना है, वीडियोस कैसे डालनी है, english कैसे सीखनी है, english बोलनी कैसी है और english सिखानी कैसे है। ये सारी चीज़ें सीखने के बाद मैंने वीडियोस बनानी स्टार्ट की और आज वो सफ़र था, वो पहला फेयर जो था वो ख़त्म किया और आज यहाँ पहुँच गए। अगर वो पहला स्टेप ना होता, वो पहला हर्डल अगर पार ना किया होता तो आज हम यहाँ ना होते और आज शायद इनके साथ भी ना होते।
ये मेरा सौभाग्य है कि मैं आपसे मिल पाई हूँ और आज आ, आपकी मैम का, हमारी मैम का स्टेज फियर भी दूर हुआ है, क्योंकि आ, आज इन्होंने एक बड़े मंच पर जाकर अपने आप को रिप्रेजेंट किया है और आपको वो वीडियो जल्दी देखने को मिलेगा।
यस।
तो उस मंच के बारे में आप क्या कहना चाहेंगी? मतलब वहाँ खड़े होने के बाद, वहाँ खड़े होने के बाद आपको कैसा महसूस हुआ? मतलब उस स्टेज पर जाने के बाद आपको क्या लगा? मतलब जो फर्स्ट फीलिंग आई वो क्या थी?
फर्स्ट फीलिंग तो यही आई कि लगता है कि साक्षात भगवान जी के दर्शन हो गए, क्योंकि ऐसे स्टेज पर जाना और भगवान जी के साक्षात दर्शन करना, ये दोनों ही नामुमकिन चीज़ें होती हैं, जो मुमकिन होती हैं ओनली आपके प्यार, ओनली आपकी तपस्या की वजह से। अगर आप तपस्या करते हैं तभी आपको भगवान मिलते हैं। उसी तरह अगर आप मेहनत करते हैं तो आपको हर चीज़ मिलती है और वो मुझे मिला। और वहाँ का एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा था। वहाँ के लोग बहुत ही ज़्यादा सपोर्टिव थे, बहुत ज़्यादा अच्छे थे, बहुत ज़्यादा, मैं बता नहीं सकती कितने अच्छे थे। और वहाँ पे पहुँचकर उन्होंने पूरी सेवा की और उसके बाद में टाइम दिया रेस्ट करने का। उसके बाद में हमने वीडियो शूट की और सब कुछ अच्छा हुआ।
सो, बहुत से कमेंट मेरे पास आते हैं। मेरा एक क्वेश्चन है कि बहुत से लोग कमेंट करते हैं, क्योंकि मेरा भी चैनल है, मेरे मैं अपने चैनल में देखती हूँ वही कमेंट, और मैं इनके चैनल पे तो बहुत भरमार होती है कमेंट्स की, तो उनमें कुछ कमेंट्स होते हैं कि english सीखना इतना ज़रूरी क्यों है, हम अपनी हिंदी को इम्पोर्टेंस क्यों नहीं देते, तो ये क्यों ज़रूरी है, सीखना ज़रूरी है या नहीं? तो चलिए जानते हैं आपकी मैम से।
दोस्तों मेरा ये कहना है कि लोग कहते हैं, मैंने मेरे चैनल पे कई कमेंट्स आते हैं कि हिंदी हमारी हमारी मातृभाषा है, हम english क्यों सीखें। कौन कह रहा है आपको सीखो, मत सीखो, मत सीखो। मैं कहती हूँ आप एक परसेंट भी ना सीखो। पर दोस्तों मुझे आपको ये बात भी बतानी है कि हर माँ बाप चाहता है कि शादी हो उसकी, उसके बच्चे की शादी हो, उसके बच्चे के बच्चे हों और उस वो उसके बच्चे english मीडियम स्कूल से पढ़ें। और प्रॉब्लम पता क्या होती है, अगर आपके बच्चे ही नहीं पढ़े हैं, अगर हम ही नहीं पढ़े हैं english मीडियम से, तो हम अपने बच्चों को क्या नॉलेज देंगे?
यस यस
एटलीस्ट किसी के लिए नहीं तो अपने बच्चों को नॉलेज देने के लिए तो बता ही सकती हैं।
यस और मैं यहाँ पर बोलना चाहूँगी, सॉरी बीच में टोक दिया, क्योंकि english बोलना ज़रूरी नहीं है, english की हमें नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये एक इंटरनेशनल लैंग्वेज है और ग्लोबल लैंग्वेज है, और जो हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज भी english ही है।
ग्लोबल लैंग्वेज है।
तो आप जिस भी फील्ड में चले जाओ आपको english से मुकाबला करना ही पड़ेगा, क्योंकि बहुत से इंटरव्यूज़ english में होते हैं।
इसका एक बेनिफिट ये है इस लैंग्वेज को सीखने का, आप ऑल इंडिया आपके कई सारे दोस्त मिल मिल जाते हैं।
All over the world.
मेरी एक आंध्र प्रदेश की फ्रेंड बनी हुई है, सोनी के नाम से हैं, एक एमपी से बनी है, एक बिहार से बनी है और फाइनली आज दिल्ली से भी बन गई हैं।
Yes yes.
बहुत से ऐसे हैं, बहुत से ऐसे फ्रेंड मिल जाते हैं ओनली इस लैंग्वेज की वजह से।
मुझे भी आ, आज एक न्यू फ्रेंड मिली है लैंग्वेज की वजह से। सो, ये लैंग्वेज आपको कनेक्ट करती है all over the world and her field में आपको इस लैंग्वेज से सामना करना ही पड़ेगा।
आपको अच्छी जॉब चाहिए तो आपको ये नॉलेज चाहिए, ये लैंग्वेज चाहिए। आपको अच्छी पढ़ाई करनी है तो आपको ये लैंग्वेज सीखनी पड़ेगी।
Yes yes. अच्छा, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन था आपके कमेंट बॉक्स में देखती हूँ मैं, लोग बोलते हैं कि आप टोटल english क्यों यूज़ करती हैं, हिंदी में भी बोलो क्योंकि हमें समझ में नहीं आता है। तो एक्चुअली आप उनसे क्या कहना चाहेंगी?
मेरा उनसे ये कहना है कि आपको अगर हिंदी से english सीखनी है तो इस चैनल पे आने की ज़रूरत ही नहीं है, बहुत सी वीडियोस मिल जाएंगी। अगर हम अभी भी हिंदी से ही ट्रांसफ़र कर रहे हैं लैंग्वेज अपनी english में तो उसका कोई बेनिफिट ही नहीं है।
Yes.
जब तक आप अपनी थिंकिंग नहीं बदलते ना, वो हो ही नहीं सकता english speaking आपका आ ही नहीं सकता वो फ्लुएंटली।
Yes.
आपको वो आपकी थिंकिंग लैंग्वेज बदलनी पड़ेगी, स्पीकिंग लैंग्वेज बदलनी पड़ेगी और वो लिसनिंग लैंग्वेज भी बदलनी पड़ेगी, अदरवाइज आप नहीं कर सकते हैं।
Yes.
लोग कहते हैं कि आप हिंदी में बोलो, बीच बीच में बताओ। अगर मैं मैं यहाँ पे हूँ अपनी प्रैक्टिस करने के लिए और लोगों को भी प्रैक्टिस करवाने के लिए, तो मुझे खुद की भी प्रैक्टिस करनी है, तो मुझे english तो बोलना ही है।
definitely. Definitely. Yes. यस.
तो ये बहुत ज़रूरी होता है कि english बोलने के लिए आपको english ही बोलना है, हिंदी नहीं बोलना है।
Yes. देखो, एक बात मैं बोलना चाहूँगी कि आप अगर ट्रांसलेट कर, उन लोगों के लिए जो बोलते हैं हिंदी यूज़ करो, कुछ कमेंट मेरे पास भी आते हैं कि हिंदी भी यूज़ करो क्योंकि हमें समझ में नहीं आते हैं, बहुत सी बहुत सी चीज़ें, बहुत से सेंटेंस हमें समझ में नहीं आते हैं। तो उनके लिए मैं ये कहना चाहूँगी कि अगर आप, आपको अगर कभी ऐसी सिचुएशन में खड़ा कर दिया जाए आपको जहाँ पर english बोलनी ही बोलनी है, बट आप कितना उसे ट्रांसलेट करके बोल पाओगे, क्योंकि ट्रांसलेट ट्रांसलेट हम उसी उतना ही कर पाते हैं जितना हमें सीखा है, हमने सीखा है। तो हमें अगर बिना ट्रांसलेशन के कंटिन्यूसली अगर बात करनी है तो हमें ये जो ट्रांसलेशन वाला जो वो है ना, ट्रांसलेट नहीं कर सकते, तो इसलिए ट्राई करो डायरेक्ट बनाने का, डायरेक्ट उसे डायरेक्ट बोलो।
हर हर एक का वर्ड टू वर्ड आप ट्रांसलेट कर भी नहीं सकते ना। डायरेक्ट माइंड से अगर आप उसको बोलोगे वो ज़्यादा अच्छा लगता है, अदरवाइज बहुत ही ऑकवर्ड फील होता है। जब आप वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट करने जाते हो ना, तो आपका सेंटेंस ही अलग बन जाता है और डेफिनेटली फिर आप लोगों के हंसने का पा, पात्र बन जाते हैं।
यस, डेफिनेटली। क्योंकि यस, क्योंकि हमारी इतनी सारी इंडिया में कितनी सारी मदर टंग्स हैं, हम लोग कितनी मदर कितनी सारी लैंग्वेज यूज़ करते हैं, तो एक सेंटेंस को हम बहुत तरीकों से बोलते हैं। अगर हम अपनी अपनी मदर टंग के साथ english में कन्वर्ट करने लग ट्रांसलेट करेंगे तो डेफिनेटली सेंटेंस की धज्जियाँ उड़ने वाली हैं, है ना?
डेफिनेटली।
सो, इसलिए ट्राई करो कि english टू english में ही सोचने की कोशिश करो, कन्वर्ट करने की कोशिश करो। Don't try to translate with other language, okay? So ये अगर आप ऐसा कर रहे हो हिंदी से english, english से हिंदी, तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करनी पड़ेगी आगे जाकर, क्योंकि इतना ही बोल पाओगे जितना आप कर रहे हो अभी ट्रांसलेट।
यस यस।
सो कुछ एडवाइस आप मेरे और अपने सब्सक्राइबर्स को देना चाहोगे लास्ट में?
लास्ट की एडवाइस है, लोगों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है वोकैब।
यस,
वोकैब बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है।
we are also facing the same problem, we are learner, we are not a teacher.
yes, We are learner.
So
और अगर आपके पास वोकैब नहीं है तो आप तभी फंबल करते हो, अदरवाइज आप फंबल नहीं कर सकते हो। वोकैब ना होने का मेन तरीक जरिया एक ये भी बन जाता है कि हम हम हमारे पास वोकैब होती है, हमारे माइंड में होती है, बट जब वो बोलने पे आता है ना, when it comes to speak, तब वो दिमाग से उड़ जाता है, छू मंतर हो जाता है।
और ये और ये होता क्यों है? क्योंकि प्रैक्टिस नहीं करते।
हम प्रैक्टिस नहीं करते।
और सो, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुछ लोग कमेंट करते हैं वोकैब्स याद करने का कोई ट्रिक हो, शॉर्टकट हो तो बताइए, या फिर कुछ लोग पूछते हैं कि शॉर्टकट तरीका कोई कोई लैंग्वेज सीखने का कोई शॉर्टकट है, तो शॉर्टकट के लिए आप क्या बोलना चाहेंगी?
शॉर्टकट का एक ही तरीका है, जैसे आपने दो वर्ड्स दिन के, एक दिन में आपने दो वर्ड्स लिए, तो उन दो वर्ड्स के बेस पे आप एक स्टोरी क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि एक वर्ड है, मैं आपको सिंपल सा फ्रेज है, कैट्स एंड डॉग्स।
No no,
इसका मतलब होता है जैसे कि बारिश होती है तो वहाँ पे जैसे बारिश होने लग जाती है, तो जब बहुत तेज बारिश होती है तो अब हम इस फ्रेज का यूज़ करते हैं कि it it's raining cats and dogs.
it's raining like cats and dog.
Yes, means कि एकदम भारी बारिश हो रही है, बहुत जोरदार बारिश हो रही है। ये सिंपल तरीका है, बस जब आपको यूज़ करोगे उसको तभी तो आप बोल पाओगे ना।
Yes. yes.
और जैसे कि एक वर्ड है वे साइड। वे साइड मैंने फ़िलहाल में ही सीखा है, मुझे भी नहीं पता था, मैं जो सीखती हूँ मैं वही बताती हूँ। वे साइड का मीन्स होता है जो सड़क होती है, सड़क के जो किनारे का पार्ट होता है, वो फुटपाथ का नहीं, जो एकदम किनारे का पार्ट होता है, तो अगर हम इसको दिन में तीन चार बार बोल लिए तो ये हमारे माइंड में बैठेगा, अदरवाइज नहीं बैठेगा।
yes.
नेक्स्ट डे आप दूसरा वर्ड यूज़ करोगे और उसके अगले दिन वो आपके दिमाग से निकल ही जाएगा पहले वाला।
एक्चुअली मैम आपको फ्रेसेस के बारे में बता रही हैं। सो, जितने भी मैम ने बताए हैं अभी तीन चार वर्ड्स वो फ्रेसेस थे। सो, आप वोकैब्स याद करोगे, मैं भी अपनी वीडियोस में कितनी बार बोलती हूँ वोकैब्स याद करना मतलब एक एक वर्ड को याद करना बहुत डिफिकल्ट होता है, इसलिए शॉर्टकट है कि आप फ्रेसेस याद करो, फ्रेसेस याद करो।
Yes, फ्रेजेस याद करो, फ्रेजेस एक्सप्रेशंस बहुत हेल्पफुल होते हैं।
यस
आप इवन कि आपको वर्ब की जगह आजकल फ्रेजल वर्ब याद करने चाहिए, वो अब बहुत हेल्प करते हैं आपकी।
यस सो ये एक शॉर्टकट है कि आप वोकैब्स को इस तरीके से याद कर सकते हो। तो एक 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 वर्ड को चुन चुन कर कितना कलेक्ट करोगे, इससे अच्छा है फ्रेसेस एंड फ्रेसेस वर्ब ये याद की जाए तो आपके लिए ये बहुत ज़्यादा शॉर्टकट वे है, इससे आप अपनी english को इम्प्रूव कर सकते हैं। Actually we are also learner और we are facing the same problem, but every day we are learning something new, we always ready to learn something new. What do you think?
Yes, definitely definitely.
So try to learn simple simple words, simple simple phrases every day.
और सबसे मेन एक जो चीज़ है ना, जब आप किसी के साथ आप रेडी होते हो कि हाँ आपको बात करनी है, तो ज़्यादा भागने की कोशिश मत करना अपने वर्ड्स के साथ। वो भागने की कोशिश जब आप करते हो ना, तभी आप अटक जाते हो।
Yes, अटक जाते हो क्योंकि आपको टाइम नहीं मिलता है कुछ सोचने का, फिर आपकी वो जो रुकावट है ना वो दिखती है।
यस यस यस,
और अगर आप स्लोली पेशेंस के साथ बात कर रहे हो तो अगर आप अगर यस आप अगर गैप भी लेते हो तो आप उतने गैप में सोच सकते हो कि मुझे नेक्स्ट क्या बोलना है।
वो पेशेंस बहुत इंपॉर्टेंट है।
सो, लास्ट में आ, यशोदा मैम से सुनते हैं कि वो लास्ट में क्या मैसेज अपनी ऑडियंस को और मेरी ऑडियंस को देना चाहेंगी।
मुझे तो यही देना है आपको संदेश कि देखिए, मुझे पता है कि हिंदी हमारी मातृभाषा है, बट english के बिना आजकल किसी की नैया पार भी नहीं होने वाली है।
यस, हर फील्ड में चाहिए।
हर फील्ड में चाहिए, आप किसी भी फील्ड में जाओ आपको ये लैंग्वेज चाहिए ही। इवन कि आजकल गांव में भी ये लैंग्वेज बहुत ही कंपलसरी हो गई है। गांव के स्कूलों में भी आजकल लोग सीबीएसई बोर्ड में अपने बच्चों को डालते हैं और शिक्षा दिलाते हैं। बट प्रॉब्लम पता है क्या है, गाँव के बच्चे क्यों नहीं पढ़ पाते? क्योंकि उनके पेरेंट्स पढ़े लिखे नहीं हैं। तो आप पढ़ोगे तभी अपने बच्चों को पढ़ा पाओगे, अदरवाइज़ आप नहीं पढ़ा पाओगे।
यस,
तो अगर आप चाहते हैं आपका भविष्य उज्जवल हो, आपके बच्चों का भविष्य उज्जवल हो, तो उसके लिए आपको english ही सीखनी चाहिए। ये मान के चलिए ये राम नाम है, इसको आपको जपना है और इस भव सागर से पार हो जाना है। और ये सभी पॉसिबल होगा ओनली आपकी प्रैक्टिस की वजह से।
तो चलिए, यस, तो चलिए इस सेशन को करते हैं यहीं पर एंड। आई होप कि आप सबको मज़ा आया होगा, क्योंकि मुझे इनसे बात कर कर पर्सनली बहुत मज़ा आया। बहुत सारी आ, बातें मैंने इनसे सीखी हैं। सो आई होप कि आपको भी अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना और इस वीडियो को इस वीडियो को लाइक दोबारा
चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और जितना हो सके इस चैनल को प्यार दीजिए, इनके चैनल को भी, मेरे चैनल को भी, और सबसे ज़रूरी प्यार अपने आप से प्यार करना सीखिए।
yes, take your first step.
Yes.